राजस्थान में 2024 के लोकसभा चुनावों में बाड़मेर जैसलमेर के नतीजों ने सबको हैरान कर दिया है। युवाओं के बीच बेहद लोकप्रिय रविंद्र सिंह भाटी यहां से चुनाव हार गए हैं। कांग्रेस के प्रत्याशी उम्मेदाराम बेनीवाल ने उन्हें बड़े अंतर से शिकस्त दे दी है। अब हार के बाद रविंद्र सिंह भाटी की प्रतिक्रिया सामने आई है। कांग्रेस के प्रत्याशी उम्मेदाराम बेनीवाल ने एक लाख अठारह हजार एक सौ छिहत्तर वोटों के अंतर से अपने निकटतम प्रतिद्वंदी और निर्दलीय प्रत्याशी एवं शिव विधायक रविंद्र सिंह भाटी को शिकस्त दी है। उम्मेदाराम बेनीवाल को सर्वाधिक सात लाख चार हजार छह सौ छिहत्तर वोट मिले तो वहीं निर्दलीय प्रत्याशी रविंद्र सिंह भाटी को पांच लाख छियासी हजार पांच सौ वोट लाकर वो दूसरे नंबर पर रहे। वहीं बीजेपी के प्रत्याशी कैलाश चौधरी दो लाख छियासी हजार सात सौ तैंतीस मतों के साथ तीसरे नंबर पर रहे हैं। रविंद्र भाटी ने उम्मेदाराम को जीत की बधाई देते हुए कहा कि कई बार किस्मत और योग के चलते हार मिलती है। हमारे भाई उम्मेदाराम जी की किस्मत है कि वो चुनाव जीते। मैं उनको शुभकामनाएं देता हूं। आशा है कि वो यहां की जनता के बीच में रहकर काम करेंगे।